दुम्रपान सिहत के लिए हानी का रख है ये कैंसर का कारण हो सकता है अल्काहोल कॉंजामशन इस इंजिरियस तो हिल्थ वी दू नॉट प्रोमोट अल्काहोल प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो पास बैठो जराज तो इक्रार करो प्यार मांगा है तुम ही से विट, विट, इस वस ना रहुट अज आए अज़ चाहता है विट, विट, अज़ विट टुम हो रहाँ, अज़ अज़ को टूब को देए विए दूखना है विट, विट, बूड देस्टरी अज़ प्यारी पापा मैं निकल लाओ वे मेड़ा जहाँ टीबी तो लेके जहाँ मैं इमान मुझे देर रहा है अरे लेके जहाँ अहाँ ये मैं ही हूँ इमान मुईच्छो कितना भरा लगता है ये नाम अचके पर तब I was just like a नादान परिंदा I was not into studies from a very very young age it never excited me when someone told me about studies and my father was always upon me ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था तुम्हें क्या लगता है इतना मार्स लेकर तुम जिन्देंगे में कुछ कर पाओगे नहीं मगर मुझे याकन है के तुम जिन्देंगे में कुछ बन सकते हो लेकि तुम परे नहीं करना चाहते है अरे इसके लिए मैनद करना पड़ता है पर नहीं तुम एनद नहीं करना चाहते है पापा आप मुझे नहीं डाखते की हो अगर मुझे मुझे इन्दें रहती तुम्हे ऐसे डाखती कभी नहीं जब नहीं इट वस मी और माइ फादर प्रॉबबली बिकाज मैंने अपने मम्मी को कभी देखा ही नहीं था मेरे पैदा होते ही वो इस दुनिया को छोड़के चली गए गुस्ता हो अपने डाखते की हो रह पैया करता हूँ इसलिए तुनाठता हूँ यह कासे हुआ अप्यार देखते है डाखते हुआ यह कासे हुआ यह कासे हुआ यह कासे हुआ मैं चाहता हूँ कि मेरे जैसा तुम्हे झुट्रागलना करना कैछी मझा Bronies करता हूँ कि मैं एक दिन बड़ा होके एक सुकस्फूल इंसर नगा and he never left a single chance to make me realize how much he loved me my dad was a mere salesperson of a company earning a below the line of a decent amount and with that he tried to fulfill as many wishes of mine that he could and missing my mom every single day I slowly grew up that day I gathered a lot of courage and went to my father for seeking permission and yeah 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 जी ली जी पापा आपसे कुछ बात करना था पापा क्या पापा मुझे कुछ सीखना है सीखना है पापा मुझे मुझे पढ़ाई के साथ साथ और एक और चीज भी सीखना है क्या सीखना है मतलब मुझे मुझे गाना सीखना है पापा सुएख को माई पापा इसके छाए स्टूछा आ दूझ में कर दो हाउब बाद कर दो इसके बाद मेंखस्रा सुचूँका ऩॉदुद Figure बाद में सोचुदूगा बाद में मे एम एक बाद में तुछ tubing मैंदे बोला नहीं मैंपकर धрип Lyn slash in which I could bring singing in my life. But I was proved wrong by my father the very next day. पापा! पापा, मैं निकल रहा हो? पापा? यह क्या है? जमीन में इतना बड़ा बॉक्स. साद तुमारे काम की तुईची जो. देखो, खुल के देखो. मेरे काम की? हार्मोनियम! तुमारे की ज रहा हूँ, यह की थे लाखान रहूची अचानी GMIST- as I already said studies never excited me but as time went by something gathered my attention a lot that was singing time went by and my interest towards music kept on increasing it increased to that extent that my main mode of recreation was music if I had to recreate myself after anything boring this was my true friend and when I say boring it was obviously studying and like this I grew up it was the night before my 18th birthday I asked for the most expensive gift I have ever asked yesterday my 18th birthday so can you think about something about your gift? hmm I think a lot of things but what do you need to do with it? I have been learning a lot of songs and I had to learn a guitar so I thought that you will okay I will see you okay Papa okay Papa what happened to me? a person came in front of me to kill me and Nita had an accident अप्सान, एफ बाद है। अच्जिए। इस वर्ट, अजच्छना, बाद प्सक्थना फिले मी दॉड़ाना, वो जाए। कि बाद धुड़ा सकतर दूगा, तूट आप टूड़ा देवाना, और दूगा इस दूड़ा सूड़ाना, झाल झाल सै का बन कंड कर दो प्रकश कर दो हबाबाब पिप पिप भी पिप जो घुकिटिग। was how to live the rest of my life alone. My father never let me interfere in any of the financial matters and I was totally blank so as to what to do for a living. My condition was worse and by condition I mean the way I had to live, unemployed. On the other hand, the dream of mine and my father would totally come to an end because I did not have the resource to continue with my singing lessons. Well, I did not have enough money to assure my survival but that passion which I had towards singing had now turned into a stubbornness. My gut feeling made me leave my studies. I was having only one goal in mind to get settled with music. Only then my dad could be happy from there. I started working in a grocery store and that's the only way how I could earn some money to live. I always used to practice singing and used to play that guitar. Yes, that guitar. When I was free from work, even the shop owner supported me. As usual, I was in the store practicing some songs. Someone was waiting the whole time as listening to me. I couldn't believe me. तेरी परवाह करता हूँ नमा तुझे सब है पता है नमा तुझे सब है पता मेरी माँ When I opened my eyes I saw someone standing and listening to me I asked him Sir what do you want to buy then he told me something that changed my life he told me your voice is God gifted and I said thank you Sir but it's just a try and he said Would you like to work with me? I said, Yes sir, why not? I love to. He is a big music director. And I was surprised. I love to. After lots of try and fails, I finally did it. I did a lot of big projects. And now, I am a successful playback singer. Everyone knows Imon Moitro. It's not just a name. Now it's a brand. Imon Moitro. Imon Moitro. करूँ प्यार मांगा है तुम ही से ना इंकार करूँ करूँ प्यार मांगा है लुट है ना इंकार करूँ टुम है थैं किता है जा इंकार करूँ एकर उन में ऴुट हैं कर दो कर दो प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो पास बैठो जराज तो इकरार करो प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो प्यार मांगा है तुम ही से ना इनकार करो कर दो एक जा बार प्यार मांगाउ यदित वाल इनकार कर दो एक प्यार मांगा बार तुम जर दो प्यार दो शाल्ड दो यद्या है तुम ही से कितनी हसी है रात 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 सुझसपर्रीट गचैने को सिल सफिन यक생 कि उतलु हेड़ी रहे और सन्मेटरा है और सबहों कर और प्रम्रा के शहरा है अब कर भाईया है तुम ही से, ना इंकार करो